Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे और हम सब भी मज़े में हैं। और बारिश का क्या हाल है मुझे ज़रूर ज़रूर बताना comment section में, because मैं रहती हूँ गुजरात में और यहाँ पे भयानक वाली बारिश हो रही है। वाटर लॉगिंग, पेड़ों का गिरना बहुत ज़्यादा मतलब कॉमन हो गया है। कितनी जगहों पे स्कूल भी बंद कर दिए गए हैं। और आज यानी कि वेडनेसडे जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ इस वीडियो के लिए, तो मेरे बच्चों के स्कूल भी because of heavy rains बंद कर दिए गए हैं। बाय the way, ये जो वीडियो है ये है कल का, शुरू किया है मैंने सुबह से। आप लोगों को मेरी लंच बॉक्स सीरीज़ पसंद आ रही है तो मैं बच्चों का डब्बा ही बनाने लगी थी एंड I thought कि ये रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। बहुत ही सिंपल क्विक वाली रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। ये जो सब्जियाँ हैं ना, ये आप रात में ही काट के रख सकते हो, बट मैं थोड़ी मोड़ी चॉपिंग रहती है तो वो मैं फिर रात में नहीं करती हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने भिंडी बनाना है, गोभी बनाना है, तो वो मैं रात को साफ़ करके रखूँगी, बट थोड़े बहुत प्याज मिर्ची वगैरह काटने हैं तो फिर मैं वो रात को नहीं काटती हूँ, वो मैं सुबह ही काट देती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है चॉपिंग करना, it's kind of therapeutic for me. और सुबह की शुरुआत ऐसी एक्टिविटी से जो आपको पसंद हो तो फिर अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ थोड़ी सी प्याज काट ली है, थोड़ी सी गाजरें और थोड़ी सी हरी मिर्ची। और इसके बाद मैं बनाने लगी हूँ बच्चों के लिए उपमा। और बहुत ही सिंपल रेसिपी तो है, सटीक मेजरमेंट भी दूंगी मैं आपको। कोई भी एक कप, कटोरी, मेजरिंग कप कुछ भी एक ले लीजिए, उससे एक हिस्सा जो सूजी रहती है ना वो डाल दीजिए। अब मुझे बहुत सारे दोस्त पूछते हैं सूजी और रवा में क्या फ़र्क है, तो रवा थोड़ी सी जो फाइन वाली रहती है वो होती है और सूजी थोड़ी सी जो कोर्स वाली होती है वो होती है। तो इसको मैंने टोस्ट कर लिया है फॉर वन और टू मिनट्स, ब्राउन नहीं करना, खाली जो सूजी है वो और ज़्यादा सफ़ेद दिखने लगेगी, इतनी देर इसे टोस्ट करना है। अगर आपके घर में उपमा फ्रीक्वेंटली बनता है ना तो सूजी को टोस्ट करके फिर आप स्टोर भी कर सकते हो, तो ये स्टेप बच जाएगा। और थोड़ा सा टोस्ट करने से ना अच्छा नटी टेस्ट आने लगता है, सूजी में से बढ़िया खुशबू आती है, तब तक वो एकदम फूल कर सफ़ेद हो जाती है। इतनी ही देर आपको टोस्ट करना है। कढ़ाई में ऐड किया है मैंने ऑयल, आप घी भी डाल सकते हैं और कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं। ऐड किया है मैंने थोड़ा सा राई, थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा चना का दाल और थोड़ी सी पीनट्स। अब ये सारी चीज़ें थोड़ी देर टोस्ट करेंगे और एक मिनट टोस्ट करने के बाद मैंने डाला इसमें उड़द दाल, थोड़े से काजू, सूखी लाल मिर्च। अब ये सारी चीज़ें मिलाकर टोस्ट करेंगे। ऐड कर रही हूँ मैं थोड़े से करी पत्ता। फ्लेम थोड़ा लो मीडियम रखिएगा और ध्यान दीजिएगा कि आपकी मूंगफलियाँ, काजू अच्छे से टोस्ट हो जाएं, दालें अच्छे से टोस्ट हो जाएं, तो इसका अच्छा टेस्ट आता है उपमा में। थोड़ा सा छोटा सा टुकड़ा मैंने अदरक का ग्रेट कर लिया है, ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे हरी मिर्चें, गाजर और प्याज जो मैंने काटी थी सब साथ में। प्याज पक जाएगी, अच्छी मीठी मीठी हो जाती है, don't worry, साथ में डाल सकते हैं आप। फिर मैंने यहाँ पे थोड़े से फ्रोज़न मटर ऐड किए हैं, थोड़ा सा नमक ऐड किया और अभी भूनिए, कम से कम दो तीन मिनट इसको भूनिएगा।
सब्जियां हैं थोड़ी सेमी कुक हो जाएंगी तो इसके बाद इसके अंदर सूजी ऐड कर दीजिए। सूजी को अच्छी तरह फोल्ड कर लेंगे सब्जियों के अंदर और फिर इसके बाद डालेंगे इसमें पानी। पानी डालिएगा गर्म और परफेक्ट मेजरमेंट मैं बता रही हूँ आपको। एक कप लिया है आपने सूजी तो इसके सामने तीन कप जाएगा पानी। मेरा कढ़ाई थोड़ा छोटा है इसलिए मैंने अभी दो कप ही डाला है। एक बार सारी चीज़ें मिक्स कर लूँ तो बाद में मैं और पानी डालूँगी इसमें। ऊपर से एक चम्मच घी ज़रूर डालेगा, it's a game changer. And upma is a very common recipe, हर घर में बनती है, हर घर की एक अलग रेसिपी होती है। बहुत लोग इसमें हल्दी भी डालना पसंद करते हैं, बट ये वाली रेसिपी आप एक बार ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही नटी टेस्टी एकदम अमेजिंग सी फ्लेवरफुल ये बनती है। तो मैंने बाद में एक कप पानी और डाल दिया था, मिक्स करके ढक्कन लगा के पका लिया। उपमा बहुत जल्दी से बन जाता है और बच्चे लोग के आजकल एग्ज़ाम्स ऑन हैं, एक शॉर्ट ब्रेक मिलता है उन्हें, तो उसके लिए बस एक डब्बे में इतना उपमा इज़ इनफ। तो उनके डब्बे में निकाल रही हूँ मैं। थोड़ा सा गर्म है, पंखा चला के छोड़ दूँगी, ठंडा हो जाएगा। बाकी को ढक्कन लगा के रख दूँगी क्योंकि हम दोनों भी breakfast में यही खाने वाले हैं। शर्मा जी बच्चों को छोड़ने गए हैं, मैंने यहाँ पे चाय चढ़ा दी है। और मैं जानती हूँ उपमा की रेसिपी कोई नई रेसिपी नहीं होगी आपके लिए, बट एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और मिर्चें थोड़ी सी तीखी वाली डालिएगा क्योंकि हम लाल मिर्ची पाउडर तो डाल ही नहीं रहे ना इसमें, तो वो जो एलिमेंट है स्पाइसीनेस वाला, उपमा बहुत स्पाइसी होता भी नहीं, but still you need a balance of spice and sweetness and everything. तो एक दो जो थोड़ी सी तीखी मिर्चें रहते हैं ना, वही ऐड कीजिएगा। तो मैं मेरा चाय नाश्ता लेकर बैठ चुकी हूँ और सुबह से जब से मैं उठती हूँ तो ये वो टाइम होता है जब मैं अपना मोबाइल उठाकर देखती हूँ क्या मैसेजेस आए हैं, मेल वेल आई है कोई तो उसको रिप्लाई कर देती हूँ। उठते ही मैं कभी भी अपना फ़ोन नहीं उठाती हूँ क्योंकि ऑनेस्टली बोलूँ मुझे टाइम ही नहीं होता है। मैं घड़ी देखती हूँ, अपने सुबह का जो फ्रेशन अप वाला काम रहता है वो करती हूँ, सीधे किचन में जाती हूँ क्योंकि मुझे ये है कि फ़ोन तो मैं बाद में भी देख लूँगी, लेकिन अगर मेरे पाँच मिनट की वजह से हम लोग लेट हो गए ना तो बस छूट जाएगी और फिर एक घंटा शर्मा जी का भी ख़राब हो जाएगा बच्चों को ऑफिस मतलब स्कूल तक छोड़ के आने में। बहुत सारे दोस्त मुझे बोलते हैं कि आपकी ये लोहे की कढ़ाई बहुत साफ़ दिखती है, एक बार साफ़ करके दिखाएं। मैंने comment में लिख कर भी बहुत बार रिप्लाई किया, बट बहुत सारे रिक्वेस्ट आ ही रहे थे कि साफ़ करके दिखाएं, तो मैं एक छोटा सा क्लिप यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। साफ़ करने के लिए मैं इसे नॉर्मल जो लिक्विड है मेरे पास, डिश वॉश लिक्विड और स्कॉच ब्राइट, इन दोनों से इसको ऐसे हल्का हल्का घिस देती हूँ। जब बर्तन ताज़ा ताज़ा गंदा होता है ना, मतलब मैंने अभी अभी इसमें उपमा बनाया था, मैं अभी अभी इसे साफ़ कर दूँ तो इसे साफ़ करना आसान रहेगा। मैं इसे अगर रखे रखूँ और फिर शाम को साफ़ करूँगी तो दाग गहरे हो जाते हैं, इसलिए बर्तन तुरंत ही जैसे ही आप फ्री हो किचन से धो डालिए, एकदम बढ़िया साफ़ निकल आते हैं। देखिए हो गई एकदम सफ़ेद सफ़ेद, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट अब है इसका। एकदम अच्छे से कढ़ाई साफ़ हो जाने के बाद गैस ऑन करें, लोहे की कढ़ाई की बात कर रही हूँ मैं। तो इसके बाद फिर इसको वाइप कर दीजिए, सारा पानी हटा दीजिए और अब इसे गर्म कर लीजिए अच्छी तरह से, हर तरफ से इसका पानी सूख जाए। और अब आपको इसे ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। ये वाली कढ़ाई को मैं कभी भी ऑयल करके नहीं रखती हूँ, ऐसे ही साफ़ करके सूखा करके रख देती हूँ। एंड देखिए आप बोल रहे थे ना कि सफ़ेद सफ़ेद लगती है कढ़ाई तो ऐसे हो जाती है वाइट वाइट। ये वाली कढ़ाई मैंने अमेज़ोन से लिया था कुछ फोर हंड्रेड रुपीज़ में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऑलमोस्ट सभी प्रोडक्ट्स के लिंक मिल जाएंगे। मैं कोशिश करती हूँ कि आपको कन्वीनियंट रहे तो लिंक्स मैं अपडेट करती रहूँ, तो आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। और बस लेट आफ्टरनून से मैं वापस से किचन में आ जाती हूँ, थोड़े बहुत काम करने रहते हैं। तो आज मैं मेरे जितने भी वुडन आर्टिकल्स हैं ना, इनको ऑयल करूँगी। पहले मैं आपको दिखा दूँ, ये जो मेरे हाथ में पतला सा बेलन था ना, तो मैं आपको इसकी स्टोरी बताती हूँ। जब मैं यहाँ गुजरात में आई थी ना, तो मैंने देखा सब लोग इस पतले वाले बेलन से रोटी करते हैं और बहुत ही पतली, बहुत ही सुंदर रोटियाँ बनाते हैं। तो I was like कि मैं भी ख़रीदती हूँ, मैं भी पतली पतली रोटियाँ और भी अच्छी बनाऊँगी। बट मुझसे ये चलाना ही नहीं आता, क्योंकि मुझे तो आदत है ना उस मोटे वाले बेलन की। रखा हुआ है मैंने, कभी कभी ट्राई ज़रूर करती रहती हूँ मैं। पीछे मैंने लगा रखी है एलेक्सा, म्यूज़िक ऑन कर रखा है, तो ऐसे ना काम करने में मुझे बहुत मज़ा आता है। एक बहुत ही अच्छा किचन टिप आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैं। हम सबकी किचन में है ना बहुत सारा सामान ऐसा होता है जो लकड़ी का बना होता है और वो कभी-कभी टूट जाते हैं, क्योंकि वो है ना ड्राई हो जाते हैं। जो वुड है उसका जो नेचुरल ऑयल है वो ख़त्म हो जाता है, तो वो ड्राई हो जाती है और फिर वो टूट जाती है। तो ना टूटे ना ख़राब हो, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, वही जो मैं भी करती हूँ और आप में से बहुत लोग करते भी होंगे। जो लोग नहीं करते हैं वो लोग फॉलो कर सकते हैं। कोकोनट ऑयल मैंने ले लिया है और हर एक वुडन आर्टिकल जो है उसको धो करके सूखा करके फिर आप उस पर अच्छी तरह से ऑयल जो है स्मीयर कर दीजिए। आप ऑयल ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड don't worry, would सारा ऑयल अब्जॉर्ब कर लेती है, इसके बाद इसे आपको धोने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप रखते हैं और कई दिन बाद इस्तेमाल करते हैं, फिर तो धोकर ही इस्तेमाल कीजिएगा। लुक एट द फ़र्क, अभी जिस पे मैंने ऑयल नहीं किया वो वाइट वाइट है और जिनको ऑयल कर दिया वो कितने अच्छे मॉइस्चराइज्ड लग रहे हैं। ओवर द पीरियड जो वुडन आर्टिकल्स हैं हम उनको इस्तेमाल करते रहते हैं, हम उनको धोते भी रहते हैं, तो वुड का जो नेचुरल ऑयल होता है ना वो डिप्लीट होता जाता है। तो सॉर्ट ऑफ रिप्लेनिश करने की कोशिश कर रहे हैं हम यहाँ पे आर्टिफिशियली ऑयल करके उसको। और करके देखिएगा आपके जो वुडन आर्टिकल्स हैं ना उनकी लाइफ बढ़ जाएगी। जैसे मेरा ये चॉपिंग बोर्ड, मुझे बहुत लोग बोलते हैं कि आपने कहाँ से लिया और कैसे आप इसको मेंटेन करते हो। तो सफाई करने के लिए तो चॉपिंग बोर्ड अगर आपका गंदा है ना तो ऑयल ना करें, पहले उसे साफ़ करें, उसके ऊपर थोड़ा सोडा डाल दीजिए, baking soda and then lemon से उसे स्क्रब कर लीजिए और उसके बाद हल्का हल्का स्कॉच ब्राइट से स्क्रब कर दीजिए, एकदम साफ़ हो जाएगा। फिर सूखा करके उसे ऑयल कर दीजिए। महीने में एक बार एटलीस्ट ऑयल करें उसे, तो चॉपिंग बोर्ड की लाइफ बढ़ जाती है। देखने में हमेशा ही नया जैसा लगेगा वो। थोड़ा बहुत नाइफ़ के इस्तेमाल से जो स्क्रैचेस आते हैं वो तो रहेंगे ही, बट आप इस तरह से क्लीन करेंगे एंड then oil करेंगे तो जैसा नया आया था वही उसका कलर रहेगा। ना सिर्फ किचन के वुडन आर्टिकल्स को आप इस तरह ऑयल कर सकते हैं, बट घर का जो फर्नीचर रहता है ना, आपका डाइनिंग टेबल, सोफ़ा वगैरह जो भी लकड़ी का है, उसको भी आप इस तरह से ऑयल कर सकते हैं, तो उसकी जो शाइन है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी और लाइफ भी बढ़ जाएगी।
और मैंने इस्तेमाल किया है वर्जिन कोकोनट ऑयल, आप ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद थोड़े दिन पहले मैं गई थी ग्रॉसरी और मैं लेकर आई थी बटर। तो बटर को मैं हमेशा पूरा ब्लॉक इस तरह से नहीं रखती हूँ, थोड़ा ऐसे ब्लॉक में ही रखती हूँ, बट थोड़ा सा ना चॉप करके मैं रख देती हूँ किसी कंटेनर के अंदर। तो इससे क्या होता है, आपको जल्दी होती है सुबह में तो स्पेशली बहुत जल्दी होती है, तो उस वक्त टेंशन नहीं होती। आप ये जो छोटे छोटे ब्लॉक्स काट करके स्टोर किए हैं, सीधे डब्बे में से एक दो जितने भी आपको ब्लॉक की ज़रूरत है निकाल के डायरेक्टली कुक कर सकते हैं। ऑल्सो बेकिंग में अगर आप बटर का इस्तेमाल करते हो तो इस तरह से बटर को मेजर करना भी आसान हो जाता है। आपको जितना भी बटर चाहिए उतना काट लीजिए छोटे बड़े क्यूब्स में, और उसके बाद किसी अच्छे कंटेनर में, प्रेफरेबली एयर टाइट कंटेनर में ये बटर डाल दीजिए। थोड़ा सा ऊपर ऊपर तक आ गया था बटर तो इसे थोड़ा थोड़ा आप टैप कर सकते हो तो सेटल हो जाता है। And this is going into the fridge, freezer नहीं फ्रिज में, और ये आपकी कुकिंग को थोड़ा और क्विक एंड कन्वीनियंट कर देगा। और हस्बैंड घर आ चुके हैं, मन हो रहा था उनका चाय का, थोड़ा तो थक जाते हैं इसलिए भी चाय की इच्छा होती है, और आजकल बारिश को देख कर ही मन होने लगता है कि चाय पी जाए। तो बस उनके लिए चाय बना रही हूँ, उनके लिए क्या हम दोनों के लिए ही बन रही है हमारी शाम की चाय। अभी हम लोग साथ में इंजॉय करेंगे, फिर वो लग जाएंगे अपना। कभी-कभी उनको ऑफिस का भी काम रहता है और फैक्ट्री के भी जितना वेबसाइट वर्क रहता है वो सारा वही हैंडल करते हैं। अमेज़ॉन वगैरह से जो कुछ भी रहता है हमारा फैक्ट्री का प्रोडक्ट्स का, तो काफ़ी सारे काम रहते हैं शर्मा जी को ऑफिस से आने के बाद भी। बाय the way cake दिखा रही थी मैं आपको, केक है एगलेस टूटी फ्रूटी केक बनाया था मैंने कल की वीडियो में, मिस किया है आपने तो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी, चेक कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा। अमेजिंग टी टाइम केक तो है ही ये, पर आप बच्चों को भी दे सकते हो। घर का बेक किया हुआ क्लीन केक बच्चों को पसंद भी आएगा और आपको भी थोड़ा अच्छा लगेगा, टिफ़िन में वैरायटी देने में ईज़ हो जाएगी। और यहाँ मैंने थोड़े से जो बादाम हैं वो मेरे स्लाइसर जो है ये नट चॉपर, इसे स्लाइस के लिए बहुत ही अच्छा टूल है ये, आप ज़रूर से इसे ख़रीदिएगा अगर अब तक नहीं ख़रीदा है। किचन में बहुत आसानी होती है नट्स की जहाँ तक बात है, आपको जब भी वो चॉप करना है कन्वीनियंटली आप इसमें चॉप कर सकते हो। थोड़ा सा सौंठ जो होता है ना, ड्राई जिंजर पाउडर, वो मैंने कूट लिया है, पाउडर बना लिया है फ्रेशली पाउंड करके। मैं है ना बच्चों के लिए शीरा बना रही हूँ, जो बेसन वाला शीरा रहता है ना वो खांसी ज़ुकाम के लिए बहुत अच्छा रहता है। उनकी दवाई तो चल ही रही है, बट मैं शीरा वगैरह भी बनाती रहती हूँ, तो इससे ना काफ़ी रिलीफ हो जाता है खांसी ज़ुकाम वगैरह में। आजकल बच्चे जब घर से जाते हैं तो ठीक होते हैं और स्कूल से जब वापस आते हैं तो कभी टेम्परेचर हो जाता है, कभी खांसी, कभी ज़ुकाम, इतने बच्चे आजकल बीमार हैं, बट उनके एग्ज़ाम्स भी चल रहे हैं तो छुट्टियां भी नहीं कराई जा सकती।
पिछले हफ्ते भी वो स्कूल जाकर बीमार हुए थे, हम लोग उनकी मेडिसिन लेकर आए थे, खिलाया पिलाया, ठीक हो गए। फिर वापस एग्ज़ाम्स की वजह से अभी रेगुलरली स्कूल जाते हैं और वापस से वही हालत हो गई है। तो वही जो दवाइयाँ हैं वही उनकी मैं दे देती हूँ। और मैं बाय the way शीरा बना रही थी तो यहाँ पे मैंने घी के अंदर बेसन को थोड़ा गहरा रोस्ट कर लिया है स्लो फ्लेम पे और उसके बाद फिर इसमें डाली है काली मिर्ची, चॉप किए हुए बादाम, वो सब भी थोड़ा और टोस्ट कर लेंगे घी और बेसन के साथ। इसके बाद इसके अंदर डाला है मैंने दूध, पीने जैसी कंसिस्टेंसी का हो ये थिक सूप जैसा, इतना आपको दूध डालना है। थोड़े स्वाद के हिसाब से चीनी और जो सौंठ हमने अभी पीसी थी ना उसका थोड़ा सा पाउडर और अच्छी तरह से इसे पका लीजिए, उबाल दे दीजिए। ये एक बहुत ही अच्छी होममेड रेमेडी है, मतलब होम रेमेडी है ज़ुकाम और खांसी के लिए। बच्चे से लेकर बड़े तक सभी लोग इसको कंज्यूम कर सकते हैं। शानू खुशी शर्मा जी के लिए तो मैं देती हूँ। लास्ट ईयर जब मम्मी पापा मेरे साथ रहते थे ना, जब तक वो अपने घर में शिफ्ट नहीं हुए थे, तो तब पापा को भी हुआ था बहुत ज़्यादा कोल्ड कॉफ, तो उन्हें भी मैंने दिया था शीरा, उनको भी आराम लगा। थोड़ी मूंग की दाल मैंने सोख कर रखी है डिनर के हिसाब से। शीरा तैयार हो चुका है, सानवी खुशी को मैं दूंगी। आजकल का तो वेदर भी ऐसा है कि थोड़ी बहुत खांसी ज़ुकाम बच्चों को हो ही जाती है, तो आप भी ट्राई कर सकते हैं। बच्चे नहीं, सभी लोग इसे कंज्यूम कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी भी लगता है। सिंपल सा डिनर बना रही थी मैं, मैंने सोचा ये रेसिपी बहुत अच्छी सी है, एक तो क्विक है, दूसरा अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं, वेट वॉच कर रहे हैं तो भी आपको ये अच्छी लगेगी। और बहुत सारे दोस्त बोलते हैं ओट्स की डिफरेंट रेसिपी दें, तो इसलिए ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने ओट्स है ना कुकर में थोड़े टोस्ट कर लिए हैं, कलर ना आए, खुशबू आए, बस इतना ही। घी में डाला है मैंने थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ा सा हींग, कटा हुआ अदरक, और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो हरी मिर्चें ऐसे ही आखा, एंड then प्याज कटे हुए, और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। प्याज बिल्कुल हल्के भूनने हैं, कलर नहीं देना है इसके अंदर। कर देंगे मसाले, बिल्कुल कम मिर्ची का पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। खिचड़ी में ज़्यादा मिर्ची नहीं अच्छी लगती है। और इसके बाद ये मसाले अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। फिर ये है मूंग की दाल जो मैंने धो करके सोक कर ली है, ये ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसे भी टोस्ट कर सकते हो। ऐड किया है मैंने थोड़े से यहाँ पे मटर, आप गाजर बीन्स भी ऐड कर सकते हैं। आपको खिचड़ी में जो सब्जियाँ अच्छी लगे वो आप ऐड कर सकते हो। और ये जो सब्जियाँ हैं ना, अभी इन्हें कम से कम दो एक मिनट दाल वाल ये सब जो कॉम्बिनेशन है इसको दो एक मिनट अच्छे से भूनिएगा, थोड़ा कलर भी बदल जाएगा। और इस स्टेज पे इसके अंदर जो ओट्स है ना, मैंने इनको थोड़ा सा you know ऐसे झटक लेते हैं ना ओट्स को, तो धूल साइड हो जाती है, धूल हटा दिया है मैंने, सिर्फ ओट्स यहाँ अंदर ऐड कर दिए हैं। अभी ओट्स को भी दाल और सब्ज़ी के साथ मिलाकर थोड़ी देर भून लेंगे। मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है रोल्ड ओट्स, आप चाहें तो स्टील कट ओट्स या इंस्टेंट ओट्स भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब ऊपर से ऐड करेंगे टमाटर, टमाटर ऐसे ऊपर से ही डालिएगा, बहुत अच्छे लगते हैं। अब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से भून लेंगे। जो रोल्ड ओट्स रहते हैं ना वो थोड़े थिक रहते हैं और उसका कुकिंग टाइम थोड़ा ज़्यादा रहता है। आप इंस्टेंट ओट्स अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर पानी भी आपको कम लगेगा और कुक भी आपको कम देर के लिए करना होगा, वो मैं आगे बताती हूँ। फ़िलहाल सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिला करके भून लें और इसमें डालेंगे गर्म पानी। अब खिचड़ी आपको कैसी पसंद आती है उस हिसाब से डालिएगा इसमें पानी। हम लोग थोड़ी लूज़ पसंद करते हैं, इसलिए मैंने काफ़ी ज़्यादा पानी ऐड कर दिया है।
स्वाद के हिसाब से नमक मैंने ऐड कर दिया है और ढक्कन लगाकर मैं इसमें तीन सीटी ले रही हूँ। आप अगर इंस्टेंट ओट्स का इस्तेमाल करें तो एक सीटी दीजिएगा और स्टील कट ओट्स अगर आप इस्तेमाल करें तो दो सीटी दीजिएगा। और कुकर का प्रेशर नेचुरली रिलीज़ हो जाएगा तब लिड खोलकर अच्छी तरह से चला लीजिए। खिचड़ी को ऐसे थोड़ा सा मैश कर लिया जाता है और ये खिचड़ी आई टेल यू आपको दाल चावल की खिचड़ी से भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। ट्राई दीजिएगा, बहुत अमेजिंग बनती है। थोड़ी लाइट भी रहती है, आप सब्ज़ी की मात्रा इसमें और ज़्यादा कर दें तो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी। वैसे तो ये हेल्दी ही है, हमने घी में बनाई है, मसाले कम रखे हैं, ओट्स, दाल सब अपने आप में हेल्दी है। ये रेसिपी आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको पसंद आएगी। और अभी जैसा मानसून का मौसम है ना तो एकदम ही कंफर्टेबल सा, सिंपल सा डिनर बहुत आपको मज़ा देगा। इसके बाद मैं डिनर हो जाने के बाद आ गई हूँ किचन में। मुझे करना है मेरा night time kitchen cleaning and आज मैं प्लान कर रही हूँ chimney साफ़ करने का। तो मैंने डिश वॉशर लोड किया है। chimney के जो फ़िल्टर्स हैं मैं डिश वॉशर में ही लोड कर देती हूँ आजकल, तो थोड़ा जल्दी कन्वीनियंटली साफ़ हो जाता है। महीने में दो बार कर देती हूँ तो ये थोड़े साफ़ ही रहते हैं। बर्तन भी लगा दिए हैं मैंने, तो डिश वॉशर भी रन करेंगे और फिर जाकर जो chimney है उसकी बॉडी को क्लीन करती हूँ। और chimney यूँ तो हर रोज़ ही साफ़ होती है, इसके ऊपर कपड़ा तो रोज़ ही मारती हूँ मैं। और जो विनेगर वाला मैंने अपना डीआईवाई सोल्यूशन बना रखा है ना, उससे रोज़ ही बाहर से तो साफ़ हो जाती है, बट जब मैं इसके फ़िल्टर निकाल कर साफ़ करती हूँ, आई मेक श्योर कि अंदर से भी थोड़ा इसको साफ़ कर लिया जाए। तो ये जो प्रोडक्ट है ये है अवांस या अवांस से, I am not sure क्या इसका नाम है। मैंने ख़रीदा था अमेज़ोन से और काफ़ी वक्त से मैं इसे ही इस्तेमाल कर रही हूँ। It's a great degreaser और ये chimney भी, गैस स्टोव भी, जहाँ कहीं भी ग्रीस से रिलेटेड गंक है ना, उसको रिमूव करने में बहुत हेल्पफुल है। तो मैं यहाँ थोड़ा मैंने स्प्रे कर दिया है, इसके बाद मैं इसे थोड़ा थोड़ा स्क्रब कर रही हूँ। बहुत मेहनत नहीं करनी, I just have a tissue towel in my hand, scrubber की ज़रूरत ही नहीं है। और बस ये ना जो ग्रीज़ है ना उसको एकदम ही तोड़ देता है, डिज़ोल्व कर देता है और ईज़िली सफाई हो जाती है। तो पूरा जो chimney की बॉडी है वो मैं इसी से क्लीन कर लूँगी। बहुत ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है क्योंकि मैं रेगुलरली क्लीन करती रहती हूँ। सिर्फ क्रिवाइसिस में जहाँ रोज़ नहीं साफ़ हो सकता है ना, वहाँ वहाँ पे थोड़ी सी ग्रीस जम जाती है। Body is like spick and span. तो मैं पूरा इसको अभी साफ़ कर लूँगी। एक बार ये जो डी ग्रीज़र है ना, इससे सब जगह सफाई करने के बाद आपको नॉर्मल टावल यानी कि पानी में गीले किया हुआ टावल से भी इसको साफ़ करना होगा, सो दैट ये जितना भी केमिकल है ना ये सरफेस पे से रिमूव हो जाए।
chimney का जितना भी सरफेस है ना, अंदर बाहर ऊपर नीचे जो विजिबल सरफेस है वो तो पूरा मैं क्लीन कर ही देती हूँ। कभी कभी इस तरह फ़िल्टर निकाल के अंदर से भी साफ़ कर देती हूँ, बट अंडर द हुड मैं नहीं साफ़ करती। उसके लिए हम लोग फिर अर्बन क्लैप की सर्विसेज लेते हैं। वो लोग प्रोफेशनल्स हैं और बहुत अच्छी तरह से अंदर तक क्लीनिंग कर देते हैं। और chimney हो चुकी है साफ़, फ़िल्टर धुल रहे हैं। जैसे मेरा डिश वॉशर का टाइम अप होगा, फ़िल्टर भी मैं यहाँ अरेंज कर दूँगी। फ़िलहाल जो रेगुलर Night time cleaning होती है ना, वो कर लेते हैं। टाइलें वाले मैंने साफ़ कर लिए हैं, गैस साफ़ करे हैं। Look at the amount of grease. ने प्लेटफॉर्म और गैस स्टोव भी साफ़ कर लिया है। गैस स्टोव भी ऐसे बस कपड़ा मार कर ही मैं साफ़ कर लेती हूँ। दिन में एक ही बार जो वो विनेगर वाला डीआईवाई सोल्यूशन है मेरा, उससे इसको साफ़ करती हूँ, हर बार नहीं। और फिर दस पंद्रह दिन में एक बार मैं डीप क्लीन कर देती हूँ, यानी कि जो डी ग्रीज़र होते हैं ना, ग्रीस बास्टर्स, इस तरह के किसी सोल्यूशन की हेल्प से। तो बस ये साफ़ ही बना रहता है। एंड ट्रस्ट मी, रात में ये एक्टिविटी जानलेवा तो लगती है, मतलब इतनी थकान हो रही होती है। और उसके बाद फिर किचन भी साफ़ करूँ। कभी कभी खाना बनाने के बाद ऐसा लगता है कि बस मैं अब कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करूँगी, एक भी काम मुझे नहीं करना, जिसे जो करना है खुद जाकर करो। बट ट्रस्ट मी, मैं अपने आप को पुश कर लेती हूँ and I am very sure आप भी कर लेते होंगे, क्योंकि किचन रात में साफ़ करके सोए ना, इसके अपने बहुत सारे फ़ायदे तो हैं ही, लाइक कॉकरोच ये वो गंदगी नहीं होती है। बट जब सुबह उठकर आते हैं ना, जब खाना बनाने का मन नहीं करता, स्पेशली मेरे जैसा इंसान जो बिल्कुल भी मॉर्निंग पर्सन नहीं है, फिर इतनी साफ़ सुथरी किचन मिले ना तो फिर ऐसा लगता है हाँ thank God, चलो अभी काम कर ही लेते हैं। तो मैं सुबह में बच्चों के tiffin की तैयारी कर रही हूँ, तो इसलिए ये जो पनीर है ना मैं रखती हूँ फ्रीज़र में। तो मैंने पैकेट जो है खोल लिया है और इसको इस तरह पानी में डुबो करके अब मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी। इस तरह आप तीन दिन तक पनीर को स्टोर कर सकते हैं इन फ्रिज, बस पानी हर रोज़ जो है चेंज कीजिएगा। यहाँ पे डिश वॉशर मेरा साइकिल हो चुका है पूरा और ये जो फ़िल्टर्स हैं अभी ये सब जाएंगे जगह पर एंड लुक्स लाइक कि अच्छा खासा क्लीन हो गया है।
पापा को ही लगाने दे।
लगाने दो, लगाने दो, कोई नहीं। बेटा इतना गर्म नहीं है, उठा ले आराम से।
हाँ।
ये क्योंकि गिरेगा और गैस पर टूट जाएगा गैस।
वाह, सबको लगा लगा के देखना है।
ये
ये उल्टा लगा रही है।
हाँ बच्चा।
और
लगा तो ये इसकी
वो नॉब बाहर की तरफ़ होना चाहिए।
चाबू ध्यान से लगा बेटा। गिराना नहीं है। घुमा उसको क्लॉक को क्लॉकवाइज घुमा।
उसे गरम लग गया।
गरम नहीं है।
नहीं है।
सौरभ सौरभ होल्ड करो।
लग गए।
लग गया।
ये
हम्म।
साफ़ हो गया chimney.
ये।
Oh wow. Shanu made it. Wow, Sanvi. So pretty.
बहुत सुंदर सानवी बहुत ही बढ़िया।
Thank you.
मेरा मन करे मैं परमानेंट करा लूँ इसे।
इसके ऊपर ही करवा लो।
हाँ सच में यार कितना सुंदर बनाया इसने।